राश्ट्र पूरुष का मतलब होता है कि जो संपूर राश्ट्र के बारे इससे सिर्ण नितिश कुमार जी का जो चरित्र था वो चरित्र सब के सामने आ गया है इस्टन राज़तान के लिए ERCP की आउ सकता है राश्ट्र सरकार इसमें फिलम नहीं करें राश्ट्र पूरुष का मतलब होता है कि जो संपूर राश्ट्र के बारे तो राश्ट्र की डेफिनिशन ही होती है कि बेक्तियों का जो समू है वो समू के समान परंपराएं हों और वो हैं निसित भूबाग में रहता हो समान संत्र नित्र भाव हो उनमें नीचे से लेकर उपर तक का जो बिखती है उनका चिंतन करके उस राष्ट को आगे बढ़ाता है वो राष्ट प्रुश हो बिहार में जो राजनितिक गटना करम हुआ है वो राजनितिक दोखा दड़ी के रूप में देखा जाएगा और इससे सिरी नि नादे और उसका परिवार भ्रस्काएं में उनके साथ मेरे सकता अब उनके साथ वापस चले गए हैं तो कुल मिलाकर यह हुआ है जमता के साथ विश्वासगात देखे यार सीपी के बारे में सबसे पहले वसंद्राजी की सब सरकार थी उन्होंने यार सीपी का नाम और वो है इस्टन राज़तान में नहीं है इसलिए इसका नाम इस्टन राज़तान केनाल प्रोजेक्ट यह इयार सीपी हुआ अब इस इयार सीपी का मूल डांचा में तीन बातों की बहुत बड़ी कमी है पहली कमी है कि 75% पानी हम कहां से आएंगे यह डी पी आर में राज इसमें आने वाला काली जिंद्गा पारवतिका और सब नत्यों का वो मद्यपरदेश ओकर आती है इसलिए मद्यपरदेश के बीच में हमारे बीच में जंबल का समझ होता है जिस पर जवार सागर और रणा परताफ सागर बांध यह बने हुए है तो हमको उनसे सहमते लेनी लेगी तो भारस सरकार से हम निवेदन करेंगे कि भारस सरकार जोजना मदद करें और E.R.C.P. मेरा मानना है कि राजिश्टन राज्सतान के लिए E.R.C.P. की आऊसे सरकार इसमें भिलंब नहीं करें इसमें राजिति नहीं करें यही राजिवी जन्ता के हिच्पे यह सब्सक्राइब राज्य सरकार अपनी रिपोर्ट नहीं देगी कि 75% पाणी इसमें आएगा और इसका इतना उप्योग होगा और मद्यपर्देश से सहमती नहीं लेती और डिपी आर पूरी ठीक से नहीं बनाती यह तैनी करती कि यह पाणी किस-किस बाद में जाकर बरेगा कि किस जिलों में जाएगा किता सिचाओ में जाएगा किता पे जल में जाएगा यह काम करने का सारा का राज्य सरकार का है तो तो पिर सारे सान से मिलकर ही कोशिच करेंगे झाल झाल